जो हमने नौ बज़े का टाइम दिया था कि नौ बज़े हम जाएंगे मादुश्री पर आप देख सकते हैं कि कितनी पुलिस दिपार्टमेंट यहां उपर घेट दर्वाजे के बार खड़ी हुई है नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है हनुमान चालिसा को लेकर के छडीरा अर्थमने का नाम नहीं ले रही है एक तरफ बुल्डोजर गरजरा तो दुसरी तरफ हनुमान चालिसा पढ़ने को लेकर के सियासत हो रही है अमरावती से जो निर्दली सांसद है नमनीत राणा उन्होंने पहले से ऐलान कर रखा था कि मातोस्री यानि की मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के मुंबई इस्थित आवास के बाहर वो आज हनुमान चालिसा का पाठ करेंगे उनके साथ उनके पती रवी राना भी होंगे इतनी खबर मिली कि मुंबई पुलिस एक्टिव हुई और कल ही उनके घर से बाहर निकलने पर प्रतिबन लगा दिया गए इसके बावजूद उन्होंने ऐलान जारी रखा था और अब पुलिस सीवसैनिक पहुँच गए उनके गेर लिया है और नहीं निकलने दिया जा रहा है प्रतिव पुलिस प्रत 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 प्रतृतिश्च के बामाइश, विक कैने जारी खालाएव जैसा कि आपने देखा अब उनका क्या कहना है और उनके पती रवीराना का क्या कहना है जरा ये भी सुन लिजिए को ये आदेश देना कि थोड़ा रिलीव करो जो बैरीगेट हमारे लेंग के तोरो तरफ लगी हुई थी आज बैरीगेट भी हटाए गए हैं और वो बैरीगेट क्रॉस करके अमारे गेट के अंदर तक दर्वाजे जहां पर बाकी भी दस फैमिलियां हमारे साथ में रहती हैं अभी आज में हो आफ़ार्ट में वह लोगों को भी परेशान ज़िए होना पड़ रहा है कि अंदर घुसने की अंदर है लोगोन का हम ला करने की जिस तरीके सग्रेंग कर रहे है कि कल भी उन्होंने यही station को सब लें मुक्धमंत्री हमारे मारी कि इंदर्वा और अब जितनी मराठी मुझे आती है बिन कामे पूर्ण पगारी या पद्दती जो मुख्य मंत्री हैं हमारे कान कुछ नहीं परपगार पुरा लिया है मुख्य मंत्री का पीछले दो डाई सालों से और काम एक बार भी मंत्रा ने वो गये नहीं है पर सिर्फ कल पूरी फामली के साथ में वो मात्यूश्री के बाहर आये और अपने पुरे सिफसेनिकों के साथ में उन्होंने घर में मीटिंग ली पदधिकारियों को हमला करने के लिए उन्होंने तयार किया और जब जहां कर रात तक बैरीगेट को कोई टच भी नहीं कर पाया जो सिफसेनि आज वो करने आम अगर गुंडा करते हैं सिफसेना में कर रही है और मैं अभी भी बोड रही हूं कि मैं नीचे भी जाओंगे और गेट के बाहर भी जाओंगी और मात्यों श्री के बार हम पनुमान चालीसा का पाठन भी करेंगे उसमें कोई भी हमें रोप नहीं सकता है तुमारे पास जरूर प्रशाशन और सरकार होगी तुमारी पर ताकत तो हमको भी हमारे लोगों ने दिए तुम तुमारे पीडी के भरोसे खा रहे हो हम अपने स्वता हमारा भगविश्च हमने निर्मान करके यहां पर आए और बजरन बली की ताकत संकट मोचन की ताकत हमारे साथ है तो कोई भी हमारा बाल भी भागा ने लिए डिपार्टमेंट को ही बॉलना है और उद्धो ठाकरे को भी बुलना है किसको अंदर डालना है किसको मडर केस में डालना है किसको कौन से कुना में डालना है बस वह ही प्लाणिंग करने के लिए उद्धो ठाकर मुख्यमंत्री हमारे महरास्ट्र में रह गए बाकी तो कोई काम करना नहीं अब घर से बाहर निकल के आज शनिवार है और शनिवार के माध्यम से आज जी का दिन है वह जञगुली का दिन है मारूती रायंचा दिवस है और यहां दिशी खराए अर्टना इस वैसे हम लोग निकल रहे हैं तो हमको यहां पे रोका जा रहा है और यहां पे रोक के बुरी बुरी से हमारे दर्वाजे पे खड़िये बाहर निकलने दे रहे हैं और मुझे लगता है अन्मान चारिसा पढ़ना और बैजरंग गुली का स्री राम हगवनता का नाम लेने के लिए अगर यहां पे उद्धो ठाकरी जी की पर्मिशन लिना प आपके सहीनिक अगर रहते थे तो मैरे को मालूम है वह अन्मान चली सामर्जद पढ़ते थे यह पावर का दूरुपयोग मुख्यमंत्री महाराफ्ट्य में कर रहे हां काईदा सुयस्ता बिग्णी हुए और हमारे घर में घुषके हमारे गेट कुल आत्मारे हमारे अंदर अगर महाराफ्टा के अंदर एक आमदार और खाजदार अगर सुरक्षित नहीं है तो आम जंदा महाराफ्टी कैसी सुरक्षित रहेंगी यह महाराफ्टा की जंता का सवाल है बैजंग बुली हमारे शरीर में हमारे खुन में सी राम भगवनता की विचार हमारे शरीर में इसे कोई खतम नहीं कर सकता, इसे कोई रोक नहीं सकता, अगर यहां पे रोकने की ताकत उनमें है, तो वो पुलिस का उपयोग करके हमें रोकने की ताकत उनमें हैं। बिदे हैं, आप दूसरी त्रफ का भी जो बयान है, उसे गोहर खर माया जा, कहना यह रहिए है कि यह हन्वान 46 को हत्यार बना करके सियासत की जा रही है, लिया जा सियासत का जबाब सियासत से ही दिया जा सकता है, तो महाराश्च की सरकार अपने हिसाब से इनहें, जवाब द रही है कौन सही है कौन गलत फैसला आप किजिए रहे ने बेखबर देखते रहिए इनकबर थेंक इनकबर चानल को सब्सक्राइब करें